हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, welcome back to the channel perfume Guru. Durga Puja का टाइम है, ज़बरदस्त सेलिब्रेशन हर जगह हो रहे हैं, लोग इतने खुश हैं। इंडिया पाकिस्तान का मैच इतना ज़बरदस्त हुआ, बहुत सारी खुशियां हमारे चारों तरफ, सेलिब्रेशन का माहौल है। दुर्गा पूजा हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिविटी है, जहाँ पर लोग संवरते हैं, घर की साफ सफाई करते हैं। इसके बाद दिवाली, उसके बाद बहुत सारे जो है हमारे जो हिंदू फेस्टिवल्स हैं एक साथ शुरू होते हैं। तो इस समय पर लोग चाहते हैं कि अच्छा दिखें, अच्छे perfumes लगाएं, बाहर लोगों से मिलने जाते हैं तो एक आपका प्रेजेंस जो है बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अच्छे कपड़े तो सब लोग पहनते हैं, कुछ अच्छी खुशबुएं इस बार लगाई, इसलिए मैंने सोचा ये एपिसोड बनाएं। मैं रैंडमली बहुत ही बेहतरीन इस मौसम को सूट करने वाले फ्रेग्रेंसेस की बात करने जा रहा हूँ, perfumes की बात करने जा रहा हूँ। इसमें मेल फ्रेग्रेंसेस भी हैं, यूनिसेक्स फ्रेग्रेंसेस भी हैं, तो आप सभी लोग इन फ्रेग्रेंसेस का आनंद उठा सकते हैं। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं एक से एक perfumes के बारे में। Let's start with the first one which is the cheapest, और ये कुछ दो सौ पचास रुपये का मिल जाता है। पहले भी मैंने इसकी बात कर रखी है अपने चैनल पर। This is from a humble Indian startup brand the Man Company. काफ़ी अब तो पेनिट्रेट कर चुका है मार्केट को ये ब्रांड The Man Company, और इसका ये perfume जो रूज है स्पेसिफिकली, ये मुझे बहुत पसंद है। बॉडी परफा है ये दोस्तों, तो इसे आप perfume की तरह कपड़ों पर नहीं स्प्रे करेंगे, अपनी बॉडी पर स्प्रे करेंगे। You will get a very nice performance. ये खुशबू जो है एक डिलाइटफुल डिज़ाइनर फ्रेग्रेंस की जैसी खुशबू है, जैसे नाइन्टीज़ में या टू थाउजेंड, अर्ली टू थाउजेंड में जो अच्छे फ्रेग्रेंसेस, थोड़े से डार्क फ्लोरल मस्की फ्रेग्रेंसेस, जो you know आपकी अक्वाटिक और फ्रेशी टाइप के फ्रेग्रेंसेस थोड़े अलग थे, सी के वन से अलग थे। So this will give you that beautiful musky smell, rich floral smell, creamy सा vanilla, tonka beans and a little bit of that synthetic ambroxan push. बहुत ही अच्छा फ्रेग्रेंस है ये और काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है। इस मौसम में प्री विंटर्स में बहुत ही ज़बरदस्त की इसकी परफॉर्मेंस रहेगी, लॉन्जेविटी रहेगी, तो इस फ्रेग्रेंस को आप लोग डेफिनेटली एंजॉय करें। This is a masculine fragrance और ये कुछ ढाई सौ रुपये के आसपास मिल जाता है। Then let's go with a cheapie, Baccarat Rouge. This is an कह सकते हैं यूनिसेक्स फ्रेग्रेंस, बट मैं कहूँगा कि एक फेमिनिन टच है इस फ्रेग्रेंस। ये फ्रेग्रेंस मुझे बहुत पसंद है। इसके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत है तो बिल्कुल ही एक सिंथेटिक सेंट, यानी कि अपनी खुशबू में नहीं बल्कि अपने कंस्ट्रक्शन में कुछ ऐसा you know कुछ नेचुरल सा आपको इसमें नहीं मिलेगा। बट वाह, this is so so soothing. I mean young girls will love it, they will really really love it. Young girls क्या, मैं तो कहूँगा कि even in the mature age group the women will love it. बहुत पसंद आएगा आप लोगों को, स्पेशली जब पूजा वूजा के दिनों में आप जाएं, लोगों से बाहर मिले, कुछ यूनिक लगा कर जाएं। वही typical Dior Poison, Chanel number five से हट के कुछ लगाएं, Chanel Mademoiselle etcetera, Burberry.
This is a very सस्ता alternative to a very expensive fragrance. मतलब हम पैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार के ऊपर की बात कर रहे हैं। Baccarat Rouge from the house of Maison Francis Kurkdjian एक नीश हाउस है, भूल जाइए उसे। स्वीट कॉटन कैंडी की खुशबू, जो हवा मिठाई होती है उसकी खुशबू जो बच्चे बहुत पसंद करते हैं। तो आप फेट्स में भी जाएंगे या उस तरीके के जो भी आपके you know जो लगाते हैं लोग, स्टॉल्स वगैरह लगाते हैं, वहाँ पर आपको कॉटन कैंडी की स्मेल, उसमें थोड़ा बहुत आप कहिए वाइट फ्लोरल का इस्तेमाल किया गया है। It's a very beautiful sweet scent और इसमें एक सॉफ्ट पाइन की खुशबू आती है इसके बेस में, जो इसका स्केलेटन है फ्रेग्रेंस का, बहुत ही बेहतरीन लिनियर है, लेकिन बहुत ही प्यारा मीठा चाशनी के जैसा फ्रेग्रेंस है, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लगता है, चीप घटिया नहीं लगता है। दिस दिस इज़ सस्ता alternative from the house of Surrati. I put the links down below, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक्स डाल दूंगा कहाँ से आप ये अलग अलग फ्रेग्रेंसेस खरीद सकते हैं, क्योंकि ये सारे अलग अलग जगह से मैंने लिए हैं, जिनसे जिनसे लिए वो मैं नीचे डाल दूंगा। This only cost about five hundred fifty rupees. It's a roll on, so it's not a spray. बहुत दिन लास्ट करेगा ये, and it's very easy to hide in your purse. You know the women can carry the carry these things very easily. तो ये भी एक बहुत चीज़ अच्छी हो जाती है, अपने पॉकेट में भी लेकर घूम सकते हैं। It is a unisex fragrance leaning more towards feminine side of things, but मुझे ये फ्रेग्रेंस काफ़ी पसंद है और ये इंटरनेशनली बहुत ही अक्लेम्ड फ्रेग्रेंस है Baccarat Rouge, so you know about it. मैंने जानबूझ के इसे फीचर किया क्योंकि ये बस पाँच सौ पचास रुपये का है, अदरवाइज इसके महंगे क्लोन्स भी हैं। जैसे थोड़ी और क्वालिटी में आप जाना चाहते हैं तो आर्माफ का अनटोल्ड आता है Club de Nuit, but this will give you almost ninety percent of Baccarat Rouge. So क्यों पैसा बर्बाद करोगे, ये आप ले सकते हो। बहुत लोग ऑयल्स प्रेफर करते हैं तो उनके लिए भी। Let's move on to something much more beautiful, and this is for men, Tobacco Touch from the house of Alhambra. दोस्तों टोबैको टच जो है, this is a fragrance which reminds me of a very popular fragrance. बहुत ही प्रचलित सेंट था अपने टाइम का, एक नीश फ्रेग्रेंस था टॉम फोर्ड का, स्पाइसी टोबैको, उसके अंदर मीठी मीठी सी हल्की सी हल्की सी खुशबू आती है। एक मीठा टोबैको सेंट ऐसा लगेगा जैसे पान मसाला टाइप की सेंट है, थोड़ी सी पाउडरीनेस है, काफ़ी हर्बल और काफ़ी कहते हैं स्पाइसी टाइप की इसकी खुशबू है। बहुत ही यूनिक सेंट है दोस्तों, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग और आ, अनोखा टाइप का सेंट है। और ये स्पेशली उन लोगों पे ज़्यादा जचेगा जिन लोगों को थोड़े से यूनिक फ्रेग्रेंसेस पसंद हैं। इस perfume के बहुत सारे क्लोन्स हैं दोस्तों। Tobacco Vanille from the house of Tom Ford काफ़ी महंगा फ्रेग्रेंस है अब तो, तो उसका ये बहुत ही बेहतरीन क्लोन है। और मुझे लगता है कि अगर आप एक बढ़िया यूनिक मीठा टोबैको रिच सेंट ढूंढ रहे हैं, स्पाइसी सेंट ढूंढ रहे हैं, तो you can wear this fragrance. Even women can wear this fragrance, लेकिन जो इसका स्पाइसीनेस है वो थोड़ा विमेन के लिए ज़्यादा हो सकता है, so you have to be careful that.
वन मोर धमाकेदार फ्रेग्रेंस जो मेरा one of all time favourite fragrance है वो है दोस्तों Safari Extreme from the house of Abdul Samad Al Qureshi. मैंने इस सेंट को ऑलमोस्ट आज से 8-9 साल पहले डिस्कवर किया था। आज भी ये फ्रेग्रेंस बहुत ज़्यादा मिलता है, लेकिन हमेशा स्टॉक्ड आउट रहता है। एक ही प्रॉब्लम, इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। इस वेदर के लिए एक strong rich leathery confident man की सेंट है ये। देखिए मेरे बॉटल का क्या हाल हो रखा है, ये सारा गम वम भी बाहर निकल गया है, बट इट्स ओके, इसको आप वापस चिपका सकते हैं। The scent is absolutely impeccable, बहुत ही प्यारी लेदर और, अ, फ्लोरल्स की खुशबू, एक क्रीमी सा आपको कश्मीरन का वेलवेटी नोट मिलता है। तो बहुत ही प्यारा सोफिस्टिकेटेड लेदर सेंट है, एक बहुत ही रिच स्मेलिंग सेंट है। It's like a Mukhallat but French way में। ये टिपिकल इंडियन रोज ऊद वाली कॉम्बिनेशन नहीं है। This is a very French scent. In fact अगर मैं बताऊं कुछ सेंट्स जो इसके जैसे लगते हैं, इसके क्लोन्स नहीं है या सिमिलैरिटीज़ जो आपको थोड़ी बहुत मिलेंगी, बस मैं उनकी बात कर रहा हूँ, क्लोन्स या कॉपीज या इमिटेशंस नहीं है। वाई एस एल का स्प्लेंडेड वुड आता है, सन लॉरेंट का एक स्प्लेंडेड वुड सेंट आता है। फिर एक आध और सेंट्स है जिनसे थोड़ा बहुत आपको इसमें टॉम फोर्ड टस्कन लेदर की भी थोड़ी सी यू नो दैट मिठास रासबेरी वाली सेंट मिलेगी। So it's a beautiful scent, you must try it out. फिर दोस्तों बात करते हैं एक डिज़ाइनर फ्रेग्रेंस ब्रांड की, ये है म्यूगलर। म्यूगलर का दोस्तों ए मैन, और ये सेंट तो भाई साहब इट्स रियली ब्यूटीफुल, क्या बताऊं। इसमें जो सैंडलवुड, जो, आ, स्पाइसी सा एक फूजर बैकग्राउंड में इस्तेमाल किया गया है और उसके ऊपर इन्होंने गूरमंड सेंट को बिठाया है। Very rich smelling, very nice sweet caramelly scent, toffee like scent, लेकिन जो क्वालिटी है बहुत ही खूबसूरत है। और ड्राई डाउन में जो सैंडलवुड का क्रीमी नोट आता है, इट्स जस्ट मार्वलस, बेहतरीन खुशबू, बिल्कुल लगाते ही मन खुश हो जाता है। And this last for a very long time with a soft aura. तो जो लोग थोड़े सॉफ्ट प्रवृत्ति के हैं, जिनको थोड़ा सा एक, अ, सोफिस्टिकेटेड यूनिक सेंट लगाने का, अ, मन है, या फिर कुछ, अ, दुनिया में कुछ अलग बेहतरीन सॉफ्ट प्यारी सी खुशबू, क्रीमी सी खुशबू, go for this scent. This is A Men from the house of Thierry Mugler. अब म्यूगलर ए मैन के नाम से आता है। This is a typical designer like level expensive scent, तो बहुत ही बेहतरीन सेंट है, डेफिनेटली ट्राई करें, क्योंकि जब ये फ्रेग्रेंस बनी थी तो यार मुझे लगता है कि वैसे फ्रेग्रेंसेस डिजाइनर वर्ल्ड में एक्सपेक्ट करना ही मुश्किल था। Now let's move on to another scent which is called Lattafa Nebras. काफ़ी पॉपुलर हुआ है ये रिसेंट दिनों में, काफ़ी मैंने इसके बारे में सुना है। So, uh, let's try it on and see कि भाई ये festive सीजन के लिए कैसा है। मैंने सुना है कि बहुत ही रिच स्मेलिंग सेंट है ये और इट्स रियली रियली नाइस। थोड़ा सा अल्कोहल का ब्लास्ट आया इनिशियली क्योंकि this is the first time I am spraying that scent. तो very nice, soft, creamy, fruity, floral scent, There is a beautiful scented bubble gum note in it, जो मिक्स्ड फ्रूट वाला जो एक जूसीनेस है इस फ्रेग्रेंस में। Wow, this is actually very delightful. मुझे लगता है कि यूनिसेक्स है ये fragrance and definitely this will smell amazing on women. So Durga Puja stalls पर जा रहे हैं, पंडाल्स देखने जा रहे हैं, क्राउड के बीच में जा रहे हैं, एक अलग खुशबू लेकर जाना चाहते हैं। This is one of those rich, opulent, intoxicating scents, and it is not reminding me of any common scent per se. जो अपने कॉमन सेंट्स हैं, जो एक ही रिपीटेटिव लिस्ट हर जगह सब लोग जिसकी बात करते रहते हैं, Noir de Noir, Black Orchid, this that, नहीं, this is a very nice scent यार। एक्चुअली इसमें एक फ्रेशनेस भी है which is quite strange because usually ऐसे जो गूरमंडी सेंट्स होते हैं those are those tend to be a little sticky, थोड़े से वुली, थोड़े से फरी होते हैं, विंटर्स में लगाने में ज़्यादा मज़ा आता है, but this has a fresh element to it which brings in a lot of joy and pleasure to my nose. बहुत ही बढ़िया। This is Nebras, truly surprising, very nice scent I would say. वो थोड़ा सा इनिशियल जो अल्कोहल का ब्लास्ट आया था वो तो नेचुरली फर्स्ट टाइम स्प्रे हुआ है तो बॉटल में वो चीज़ आती है, and this is a very beautiful looking bottle. I am not really sure what it's a clone of, but it's a beautiful scent to have दोस्तों। एंड माइंड यू गाइस, ये भी 2000 के नीचे का सेंट है which is quite amazing. 2000, this tobacco touch is also about fifteen hundred rupees, यानी फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़, टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास ये सेंट्स आते हैं। तो मिडल ईस्ट ब्रांड जो है truly value for money alternatives हमें देते हैं फॉर टिपिकली अपना जो इंडियन क्राउड है, जो बजट बजट सीकर्स हैं, क्योंकि डिज़ाइनर और नीश फ्रेग्रेंसेस के प्राइसेस बहुत ज़्यादा ऊपर चले गए। So this is this is a great option I would say, wonderful fragrance. इन सब का मैं पूरा रिव्यू करूंगा, डिटेल रिव्यू करता हूं मैं इंडिविजुअल फ्रेग्रेंसेस का, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। Now let's move on to something unique, क्योंकि बहुत लोगों को इत्र भी पसंद आते हैं। अपने देश का एक हेरिटेज है, एक लेगेसी है, oil based fragrances. So this is from Naaz Perfumes, it's called Mukhallat Baraka, and trust me guys, this is power house, एक न्यूक्लियर सेंट है। जैसा खुशबू आपको जो है, जो खुशबू जन्नतुल फिरदौस मजमुआ टाइप के जो फ्रेग्रेंसेस एंजॉय करते हैं, डार्क मस्की, इतना पावरफुल है ये कि ओवरवेलमिंग हो जाता है सेंसेस के लिए। तो this is typically a masculine fragrance, men with a strong personality, men who want to project out really loud. थोड़ा सा स्कैरी और इंटिमिडेटिंग है ये फ्रेग्रेंस, तो बहुत ज़्यादा अपील नहीं है। जैसे कि इस तरीके के फ्रेग्रेंसेस जो होते हैं वो मास अपीलिंग होते हैं, लोगों को पसंद आते हैं। This will scare you, it's kind of scary but it's a very powerful musky scent. कुछ लोगों की चॉइस वैसी होती है। So a very nice musky, strong, dark, tarry type का फ्रेग्रेंस है। इसमें एम्बरग्रिस की वो टारीनेस मिल रही है।
और थोड़े बहुत फ्लोरल नोट्स भी मिल रहे हैं, थोड़े बहुत spicy, but it's more like a Mukhallat. एक जो, जो अपना शमामा, शमामा तो लंबर होता है या शमामा होता है, कह लीजिए कि शमामा टाइप की फ्रेग्रेंस है, but this is more like a perfume with different elements. Very powerful scent. और ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव, आई थिंक 3000 के आसपास का है for this small size. Definitely very very expensive for what it is. But जिन लोगों को लाउड फ्रेग्रेंसेस पता, पसंद है, शहनशाह, के बी सी आई, अमिताभ बच्चन, 7 करोड़, तो उन लोगों को ये फ्रेग्रेंस बहुत पसंद आएगा। Really powerful scent. चलिए let's move on to another fragrance जो थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया था मेरे चैनल पे, because I did not like it in the first, uh, 2 और 3 sprays. This was quite a strange fragrance to me, but people actually like this scent. So if you are looking for a nice, uh, sugar like scent जिसमें कुछ बूजी नोट्स मिले, specially with that lovely soft patchouli और आपका creamy vanilla, then you've got some spicy apple pie like scent in this, uh, gourmand scent, you'll definitely love this. ऐसे fragrances बहुत ही ज़्यादा आम हैं, लेकिन इस प्राइस पॉइंट पर नहीं, बिकॉज ये एक इमिटेशन फ्रेग्रेंस है, एक महंगे फ्रेग्रेंस को यहाँ पर इमिटेट करने की कोशिश की, की गई है जो काफ़ी महंगा है, from the brand Kilian, Angel Share नाम है उसका, बट दैट्स नॉट इंपॉर्टेंट. बहुत लोगों को, मुझे लगता है 90% of the people watching this video will never be able to smell that fragrance, नहीं सूंघ पाएंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपको एक बेहतरीन फ्रेग्रेंस लगाने की। The fragrance is called Khamrah. Khamrah है इसका नाम, Khamrah from the house of Lattafa. Another cheapie, अगर ये 2000 के अंदर मिल जाए तो बहुत ही बहुत ही सही चीज़ हो जाएगी, लेकिन इसका क्योंकि हाइप इतना ज़्यादा, इंटरनेशनल फ्रेग्रेंस रिव्यूअर्स भी इसकी इतनी ज़्यादा बात करते हैं, they are so fond of it, कि ढाई हज़ार रुपये के आसपास अब ये फ्रेग्रेंस मिलता है। सोर्सेज मैं नीचे डाल दूंगा, आपको जिसको मन करे, जिसके प्राइसेस कम लगे वहाँ से लीजिए, क्योंकि मैं उनसे ही लेता हूँ। सो आप पहले बात कीजिए, नेगोशिएट कीजिए and then get your deals finalised. और हाँ, डिस्काउंट मांगना कोई गलत चीज़ नहीं है। If you are buying more than 2 और 3 cents, definitely ask for discounts, because ये शौक है और ये हमेशा लगा रहेगा, so that relationship will always be beneficial to the seller. So this is Khamrah, beautiful nutty sweet boozy gourmandy scent, apple pie type की सेंट जिसे कहते हैं। मुझे एप्पल पाई तो इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, बट अगर कहें कि ट्रेडिशनल बेकरी या आप, आपको जो कप केक्स अपने होते हैं वो अगर पसंद है तो you will definitely enjoy this fragrance. बहुत ही बढ़िया सॉफ्ट स्वीट सेंट है। मुझे इतना पसंद नहीं है क्योंकि इसकी ओपनिंग थोड़ी सी स्क्रीची है, but it's a very loud and powerful scent. तो अभी हम दुर्गा पूजा की बात करें, अभी हम सोशल गैदरिंग्स की बात करें जहाँ पे इंपैक्ट बनाना, तो वहाँ पर ये फ्रेग्रेंसेस बहुत बढ़िया काम करते हैं। So try this fragrance and let me know. Then let me talk about something new. I have received this fragrance. It's called Badee Al Oud Lattafa, जो अमेथिस्ट एडिशन है। सो ये पर्पल कलर की बॉटल है, एक और इसकी ब्लैक कलर की बॉटल आती है, उसकी मैंने बात की है गौरव को, गौरव के साथ जो मैंने वीडियो बनाया था स्प्लैश फ्रेग्रेंस लखनऊ का जो स्टोर है Opulence Perfumery. So we had talked about a fragrance जो इनिशियो, अगेन एक महंगी कंपनी का ऊद फॉर ग्रेटनेस का क्लोन है, but this is amethyst, so this is a different scent. इसको मैं स्प्रे करता हूँ, बहुत ही भारी बॉटल है बाय द वे, अगर छोटे-छोटे डंबल्स खरीदने का मन हो तो छोड़ दीजिए, इसको ही ले लीजिए, इससे आप अच्छी खासी बॉडी बना सकते हैं। It's beautiful looking bottle by the way. और अगेन इट्स अ चीपी, देखने में बड़ा महंगा लग रहा होगा ना जो पहली बार देख रहे हैं इस चैनल को या ऐसी वीडियोस को। दोस्तों बहुत ही सस्ता सेंट है, अफोर्डेबल सेंट है। सस्ता इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि बहुत ही महंगे perfume का क्लोन है, तो बहुत लोगों को तो 1500 भी बहुत ज़्यादा लगता है perfume के लिए, but this is actually quite affordable. कुछ आपको 1200-1400 रुपये के आसपास मिलता था, अभी थोड़ा महंगा हो गया because of all the hype. But अगर ये 2000 के रुपए के नीचे के अगर आपको ये सेंट्स मिले तो डेफिनेटली उससे अच्छी डील नहीं हो सकती। Let's spray it on. Okay, hmm, there's this spicy citrusy grapefruit rhubarb like opening, sweet fruity, बहुत सारे फ्रूट्स, ऐसे फ्रूट्स जो मीठे होते हैं और थोड़े से जूसी होते हैं, सक्यूलेंट फ्रूट्स, बेरीज, उसकी स्मेल और एक नीचे एक प्यारा सा क्रीमी सा नोट है, एक फ्लोरल नोट है। ऐसा लग रहा है जैसे रोज़ या जेरेनियम के ऊपर ये सारे सक्यूलेंट, सक्यूलेंट नोट्स बिठाए गए हैं। Definitely lots of synthetic florals going on here. This is a typical feminine fragrance. I don't know किस फ्रेग्रेंस का ये क्लोन है and I don't even care because इस टाइप के सेंट्स आपको ब्लैक ऑर्किड, ब्लैक ऑर्किड के जो वो जो पर्पल वाले जो बॉटल्स आते हैं, ब्लैक ऑर्किड समथिंग समथिंग, उसकी मुझे याद दिला रहा है। Definitely smells of orchids. Orchids जैसे परफ्यूमरी में रिप्रेजेंट करते हैं वैसी खुशबू है। Very rich, very powerful. There is this lovely incense note in the dry down. एक, अ, कह सकते हैं कि मिडिल ईस्ट और फ्रेंच परफ्यूमरी का एक ज़बरदस्त मिक्सचर। मिडिल ईस्ट अपनी बखूर यानी कि अपनी जो धुएंदार खुशबुएं होती हैं उसके लिए जाना जाते हैं, और उसके साथ अगर आप मिक्स कर दें रिच फ्लोरल सेंट्स जो अपने, अ, फ्रांस में या यूरोप में इन जनरल पॉपुलर हैं, तो वैसी खुशबू यहाँ पर निकल के आ रही है दोस्तों। It is a nice fruity punchy scent, especially for young girls and women, they'll really love it. 20 years, 25 years, if you work, अगर आप एक, uh, प्रोफेशनल हैं तो definitely check this scent out. Definitely a formal scent, casually नहीं लगा सकते, but this is a very rich smelling, sweet smelling scent and it's changing. So it's a complex scent, simple scent नहीं है। This is Badee Al Oud from the house of Lattafa, but Amethyst edition है, so be careful with that. Definitely something from the house of Tom Ford, कुछ वैसा ही लग रहा है मुझे। मैं चेक करके आपको इसके डिटेल रिव्यू में बताऊंगा। मैं इन सब के डिटेल रिव्यूज़ करूंगा जिनका मैंने रिव्यू अभी तक नहीं किया है। Let's move on to another beautiful scent which smells very very expensive but is a designer fragrance from the house of Bulgari. Bvlgari Man in Black. Scent for studs. Quite clearly one of the best scents, one of the most masculine scents ever. And this scent Is very spicy, एक बहुत ही तगड़ा स्पाइसी बैकग्राउंड है इस सेंट का। इसमें आपको कुछ मीठे स्पाइसेस मिलेंगे, जैसे कि अपने, अ, विक्टर एंड रॉल्फ का स्पाइस बॉम्ब एक बहुत ही पॉपुलर सेंट है, वैसा सेंट है ये। सो नटमेग वगैरह की जो शार्प खुशबू होती है, जो अपने मसाले जो हम ट्रेडिशनली खाने में यूज़ करते हैं, लौंग इलायची, उस टाइप की खुशबू है। And there is this lovely leather note, leather का एक बहुत ही सॉफ्ट वेलवेटी सा नोट इसके ड्राई डाउन में रहता है। थोड़ा सा स्पाइसी है सेंट, थोड़ा सा मैं कहूँगा कि डिफरेंट है बाकी सेंट से, काफ़ी मच्योर सेंट है, तो definitely not for young boys, this is for men who are 25 and above. और ये सेंट डेफिनेटली आप लीजिए क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पर, डिज़ाइनर प्राइस पॉइंट पर ये एक बेहतरीन सेंट है। और बहुत महंगे महंगे फ्रेग्रेंसेस, लाइक एक बहुत ही महंगा फ्रेग्रेंस है क्लाइव क्रिश्चियन का एक्स जो मेरे पास है, मैं उसे बहुत एंजॉय करता हूँ। ये फ्रेग्रेंस उसके काफ़ी क्लोज है। तो डिज़ाइनर प्राइस पे जब अल्बर्टो मोरियास ने इस फ्रेग्रेंस को लॉन्च किया था, स्पाइसी पाइन लाइक एलिमेंट्स, बहुत सारा लोड्स ऑफ सिडार वुड की spiciness, woody strong woody earthy notes, और उसके बाद मैं कहूँगा कि एक सॉफ्ट सैंडलवुड का वुडी सा नोट मिलता है। So this is a very very rich masculine scent. थोड़ा सा लिनियर हो सकता है डेफिनेटली, थोड़ा सा आपको ऐसा लगेगा कि हाँ ये थोड़ा सा डिफरेंट सेंट है, like Encre Noire from the house of Lalique, very unique, very artsy like scents. तो ये उस आर्टिस, आर्ट्सी सेंट्स या कह लीजिए आर्टिस्टिक सेंट्स की कैटेगरी में आता है। Definitely a niche level scent this is, और this is Man in Black, Man in Black from the house of Bulgari, very nice scent. अब चलिए बात करते हैं एक सस्ते सेंट की, which is a clone of Ombre Nomade. Crazy right, fruity, nutty, berry like, leather, rose, vanilla and lots of bakhoor. तो दुर्गा पूजा में जो बखूर की खुशबू होती है, जो संब्रानी जलाई जाती है, जो आप धूप जलाते हैं, और, अ, बंगाल में अगर आप देखेंगे वो कल्चर है, बहुत ही प्यारा लगता है मुझे, बड़ी प्यारी सी खुशबू, वो बखूर का बैकग्राउंड इस फ्रेग्रेंस में है। It's a 5 star fragrance, a beautiful beautiful scent. Ombre Nomade is one of the richest, one of the most expensive scents from the house of Louis Vuitton. Louis Vuitton आपको पता ही है, एक क्रेजी, अ, डिज़ाइनर ब्रांड है, यानी कि अपैरल्स बनाते हैं, कपड़े बनाते हैं, बेल्ट्स बनाते हैं, एक लग्जरी ब्रांड है। और उसके कुछ फ्रेग्रेंसेज हैं जो एक मास्टर परफ्यूमर ने डिज़ाइन किए, जिसका नाम है जैक कैवलियर। पहले भी इसके सेंट्स आते थे, मुझे कभी अपीलिंग नहीं लगते थे, very basic very soft, but Jacques Cavallier ने पूरा गेम चेंज कर दिया। वेरी ब्यूटीफुल रोज़, बखूर, वनीला का कॉम्बिनेशन जो बहुत ही बढ़िया लगता है नाक को, बहुत ही रिच स्मेलिंग सेंट है। And this only cost 500 rupees, इसलिए आज की लिस्ट में बहुत लोग को इत्र पसंद होता है। So this is Amber Nomade from the house of Surrati, जिसका बकरा रूज का भी इत्र मैंने आपको दिखाया था जो क्लोन है। तो ये आप फ्रेग्रेंस ट्राई कीजिए, आपको ऑलमोस्ट 80 टू 85% आपको एम्बर नोमैड की खुशबू देगा, which is quite strange. Of course वो थ्री डी रियलिस्टिक एलिमेंट नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों इसके क्लोन्स काफ़ी महंगे आते हैं।
ऑलमोस्ट पाँच पाँच सात सात हज़ार के भी मैंने ओम्ब्रे नोमैड के क्लोन्स की बात की अपने चैनल पर, but this is very very unique for five hundred rupees, पाँच सौ रुपये यार ऐसी खुशबू मिल रही है, बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग खुशबू है। ऑफकोर्स जब हम इस ओम्ब्रे नोमैड की बात करें तो दोस्तों ओम्ब्रे नोमैड का ये एक सबसे अच्छा क्लोन जो मुझे अभी तक मिला है for the price point, this is a beast of a fragrance, ज़बरदस्त performance, very mature, very nice smelling, very rich smelling और बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग फ्रेग्रेंस है दोस्तों। ये है अलाम्ब्रा का जॉन लो ओम्ब्रे फ्रेग्रेंस और इन्होंने बॉटल भी पूरी लुई वितों की कॉपी मार रखी है। This scent is actually quite incredible because इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। कभी भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि सिंथेटिक नोट्स मिल रहे हैं। Right from the word go बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस रहा and the same goes for Ombre Nomade, it's a beautiful fragrance. But कहीं ना कहीं मेरे जैसे जो नीश फ्रेग्रेंस लवर्स हैं, जो फ्रेग्रेंस हेड्स बहुत सालों से फ्रेग्रेंस लगाते आ रहे हैं, उनको ऐसा लगता है कि हाँ ओम्ब्रे नोमैड ओवर प्राइस्ड है, बिकॉज वैसे elements, it is a typical genre. जैसे दुबई मॉल में आप गए हैं, कभी कभी भी गए हो, कभी मौका मिले तो देखिएगा वहाँ बखूर जलाने का कल्चर है। हर पचास मीटर पे एक कियोस्क मिलेगा, एक छोटा सा यू नो नुक्कड़ पे धूप जलाते रहते हैं, लोग को प्रमोट करते रहते हैं, आइए खरीदिए, ऑफर्स देते रहते हैं। वो खुशबू पूरे दुबई के स्मोक को पेनिट्रेट करके रखती है, कोई भी पब्लिक प्लेस को पेनिट्रेट करके रखती है। अ कॉम्बिनेशन ऑफ रोज़, बखूर, क्रीमी वनीला, वो दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा। Beautiful scent, lovely scent, very mature and very different. मतलब दुनिया में मुझे लगता है कि this is a masterpiece, not this particular fragrance, Ombre Nomade की बात कर रहा हूँ। और ये क्लोन रियली मतलब स्ट्राइकिंगली सिमिलर है और बहुत ही सस्ता है, ऑलमोस्ट अट्ठारह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये में आप ले सकते हैं आशीष से फ्रॉम फ्रैगोहॉलिक। वो नीचे मैं उनके लिंक्स डाल दूंगा, you can buy it from him. चलिए अब बात करते हैं एक और फ्रेग्रेंस की जिसका नाम है Maahir, one of my favourite fragrances of the year, of all time rather. और ये एक बहुत ही बेहतरीन बॉटल में आता है। Guess the price, guess the price, look at this. जो पहली बार ऐसे फ्रेग्रेंस के बॉटल को देखेगा, कंपेयर कीजिए इसे डिज़ाइनर फ्रेग्रेंस के बॉटल से, वो हैरान हो जाएगा। दस हज़ार तो आसानी से मुंह से निकल जाएंगे, but this only costed me thousand eight hundred, यानी कि दो हज़ार से भी कम अमेज़ॉन पर। और क्योंकि अमेज़ॉन पर लोगों को शक है तो इस सेम दाम पर आपको ये आशीष भाई से ये फ्रेग्रेंस मिल जाएगी, so you can buy it from him. Absolutely incredible scent of rose, beautiful grapefruit in the opening, एक रिच क्रीमी रोज और लेदर, स्ट्रॉन्ग ऊद, मस्क, एक बेहतरीन फाइव स्टार बखूर लाइक खुशबू, मुखल्लत जो एक आपको दुबई की याद दिलाएगी। दुबई के जो रिच शेख्स जो सेंट्स लगाकर घूमते हैं, जैसे ओम्ब्रे नोमैड ये वगैरह, they love these kind of scents. In fact niche world में यार these scents are very popular, so it's not just about Middle East, it's a rich शहनशाह लाइक खुशबू, लवली बॉटल, लवली प्रेजेंटेशन, भयंकर लॉन्जेविटी, इस मौसम के लिए परफेक्ट है, सोशल गैदरिंग्स के लिए परफेक्ट है। दुर्गा पूजा में लाकर जाओगे, people will not stop smelling you, they will chase you for this scent, and some people might even ask कि भाई कौन सा perfume लगाया हमें भी बताओ, so you can tell them It is a very expensive scent. तो ये है दोस्तों सीक्रेट माहिर का, माहिर गोल्ड। अलग अलग एडिशन है इसके, Maahir black, there Maahir legacy also, जो अलग सेंट्स है। हम माहिर गोल्ड की बात कर रहे हैं, तो be very very specific when you ordering this scent, और जब आप इसको खरीद रहे हैं तो this is Maahir gold. Let's move on to another scent which is from the house of Ahom World, Zakir भाई। इन्होंने एक इस festive सीजन पे एक इत्र निकाला है, जाकिर ने, जाकिर भाई ने भेजा था सिकंदर के through. This is called Emerald. Emerald, I am not really sure about the price, क्योंकि एक रिच फ्लोरल सेंट लगा तो मुझे अपनी जो इंडियन वीमेन है, दे लव पुटिंग वाइट फूल अपने बालों में, चमेली के फूल एटसेट्रा, जिसे हम जास्मिन सैम्बैक भी बोलते हैं। साउथ इंडिया में भी बहुत ही बेहतरीन कल्चर है वो अपने इंडिया का एक। तो इसमें मुझे अतर मोतिया का बहुत बड़ा एलिमेंट मिल रहा है। अतर मोतिया is the natural version, natural distillation जो हम अपने ट्रेडिशनल इंडियन मेथड से करते हैं। Very beautiful rich smelling white florals और क्रीमी सैंडलवुड का सेंट यहाँ पर मिल रहा है। और भी कुछ एलिमेंट्स होंगे I am sure, but that is, this is a beautiful beautiful scent. Wow. वो जो कदम्बा की हम बात करते हैं तो कदम्बा की भी इसमें क्रीमीनेस मिल रही है। I don't know अगर कदम्बा जाकिर भाई ने इसमें डाला कि नहीं डाला, बट अतर कदम्बा, आहा, वेरी क्रीमी, मीठा, ऑलमोस्ट घी लाइक टेक्सचर है इसका। ऐसा लग रहा है मीठे लड्डू पे, घी के लड्डू पे, मोतीचूर के लड्डू पे इन्होंने जास्मिन का छिड़काव कर दिया। बेहतरीन खुशबू। So women and men both can enjoy it, specially people who love soft scents, specially people who want to savour the beauty of the traditional Indian attar legacy और इतर लेगेसी, जो हमारा धरोहर है, जो हमारे देश की शान है। Let's support that guys. ये perfumes तो मिलते ही हैं, ये तो आप कहीं से ले ही लेंगे मिडल ईस्ट वाले सस्ते क्लोन्स वगैरह, but this is true perfumery. महंगा मिले तो मिले, लेकिन this level of excellence can not be achieved with synthetics. दोस्तों ये अलग ही नशा है इस फ्रेगरेंस में। सॉफ्ट जेंटल खुशबू जो उड़ उड़ के लगेगी कभी कभी आपकी नाक को, and people around you will be really really impressed, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट और जेंटल सेंशुअल प्रेजेंस होता है इसका। ये बिल्कुल भी नाक को भेदता नहीं, हल्का हल्का लग रहा है मुझे कि इसमें नेरोली का भी इस्तेमाल है, बट वो हो सकता है कि बाकी सेंट्स की वजह से मिक्स हो गया, but I think there is neroli in this fragrance which is the flower of bitter orange. आपके घर पे भी देखिएगा जो छोटे वाले अपने संतरे होते हैं उसमें वो फूल निकलते हैं वाइट कलर के, ब्लूम करते हैं, बड़े प्यारी खुशबू होती है। वही वाइट फ्लोरल में हम गिनते हैं, बट उसके बाद सिट्रस एलिमेंट ज़्यादा होता है, तो नेरोली ज़्यादा आपको समर फ्रेशी फ्रेगरेंसेज में मिलेगा। ब्यूटीफुल फ्रेगरेंस है। Now let's move on to another fragrance. दोस्तों ये भी नया आया है, phenomenal Quatuors from North Stag, पता नहीं कौन सी कंपनी है ये, आशीष भाई ने मुझे भेजी थी रिव्यू करने के लिए और ट्राई करने के लिए। वेरी ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन, ऐसा लग रहा है पेनहानिकल या फिर मैं कहूँगा कि जो अपना रोबर्टो कवाली, अगर आप सर्च करें मेरे पास है रोबर्टो कवाली का डिवाइन ऊद करके या समथिंग कुछ था, वो पड़ा हुआ है मेरे पास। It's a retail fragrance bottle जो मैंने खरीदी थी और उस तरीके का बॉटल प्रेजेंटेशन है इसका। रोबर्टो कवाली का प्राइवेट एडिशन बहुत ही प्यारा बॉटल है, जस्ट चेक इट आउट. काफ़ी सस्ते फ्रेग्रेंसेज हज़ार दो हज़ार के अंदर मिलते हैं। लेट्स स्प्रे इट ऑन और मैं आपको बताता हूँ कि किस चीज़ की खुशबू है ये, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं इससे, बिकॉज बॉटल तो बहुत ही गॉर्जियस है इसका।
My God, this is beautiful. ये मुझे किसी फ्रेग्रेंस की याद दिला रहा है। This is a very citrus rich fragrance, but इसमें वाइट मस्क, ओक मॉस्क और मुझे लगता है सिंथेटिक सैंडलवुड, आईसो ई का इस्तेमाल है। थोड़ा बहुत वेटिवर भी हो सकता है। ओके, नॉट रियली श्योर कि किस फ्रेग्रेंस का क्लोन है, बट ये फ्रेग्रेंस मैंने सूंघ रखा है। ऑफकोर्स किसी जानी पहचानी चीज़ का है, बट अभी मैं पिन पॉइंट नहीं कर पा रहा हूँ। बट क्वालिटी इसकी बहुत अच्छी है। रिच फ्लोरल सेंट, थोड़ा बहुत मैन इन ब्लैक का भी मुझे इसमें वो स्पाइसी सेंट मिल रहा है। I don't know what it's a clone of, but काफ़ी अच्छा लगा। Citrus, strong bergamot, mandarin orange वाली opening, then it's drying down with that, जैसा मैंने बताया सीडर वुड, सॉफ्ट, थोड़ा सा कहीं ना कहीं स्पाइसीनेस है इस सेंट में। Definitely masculine. This is not for women, this is not a unisex scent, very strong masculine. कहिए कि बार्बर शॉप का एक मॉडर्न इंटरप्रिटेशन है। बहुत आप लोगों को ये सेंट पसंद आएगा। फॉर मी पर्सनली बहुत ही रिच पेंसिल शेविंग की भी वाइब मिल रही है, तो this is definitely something artistic. कुछ नीश कैटेगरी का या महंगा सेंट के ही कहूँगा मैं, इमिटेशन होगा या पता नहीं ओरिजिनल सेंट है तो हो सकता है। सबके लिए नहीं है। अभी तक हमने जितने भी फ्रेग्रेंसेस सूंघे उनसे बिल्कुल अलग है। So this is more for summers, more for अभी जो प्री विंटर सीजन लगा सकते हो, you can wear it because not everyone loves these creamy gourmand type scents. तो definitely try this fragrance if you love strong. मुझे लगता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग, वेरी नाइस। एक्चुअली काफ़ी रिच फ्रेग्रेंस है दोस्तों। सीडर वुड का नोट बहुत ही प्रोमिनेंट है। Sandalwood is very very strong in this scent. So people who love strong Terre d'Hermes like scents, आपको बहुत पसंद आएगा। एरमेस का बहुत ही पॉपुलर सेंट है टेर डी एरमेस, जिसका एक सस्ता perfume मैंने बात किया था, क्लोन या अल्टरनेटिव कलर बार का ब्लैक वेटिवर। तो अगर आपको वो फ्रेग्रेंस पसंद आई तो डेफिनेटली आपको ये फ्रेग्रेंस पसंद आएगी। स्ट्रॉन्ग वुडी सेंट है। अब दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे फ्रेग्रेंसेस हैं जिनकी बात करनी है, which is from the house of Gulab Singh Joharimal, but मैं इसमें से एक पर्टिकुलर फ्रेग्रेंस की बात करना चाहता हूँ because it is of interest to everybody. Dior Homme Intense एक बहुत ही पॉपुलर फ्रेग्रेंस था दोस्तों, फ्रांसो दमाशी ने बनाया था दियोर के लिए, जिसने दियोर को, दियोर perfumes को एक नया डायमेंशन दिया, एक नया पीक दिया। जिस लेवल ऑफ क्राफ्टमैनशिप या परफ्यूमरी को इस लेवल पे बीट करना नामुमकिन है आज भी। So this is French Iris from the very popular Indian attar house Gulab Singh Joharimal, पुरानी दिल्ली चांदनी चौक। वो डॉक्यूमेंट्री वीडियो आपने अगर नहीं देखा हो तो आप यूट्यूब पर ज़रूर सर्च करें, मेरा वीडियो देखें।
बहुत ही प्यारा वीडियो। इनफैक्ट मैं जब भी फील गुड वाला फैक्टर लेना चाहता हूँ तो मैं ऐसे वीडियोस को रिपीट करके देखता हूँ, मुझे बहुत खुशी होती है। And I will definitely try to do some more videos Chandni Chowk में जाकर, यहाँ वहाँ जाकर, जहाँ पे हमारे ट्रेडिशनल इंडियन हाउसेज हैं उनको रिवील करना, उनको आपके सामने लाना। So going back to Dior Homme Intense, Dior Homme Parfum, दोनों की खुशबू इतर में मिल रही है क्योंकि हर बंदा जो है perfume स्प्रे नहीं लगा सकता। कुछ कल्चरल प्रॉब्लम्स होती हैं, कुछ कल्चरल रिस्ट्रिक्शंस होते हैं और अपना भी एक होता है, बहुत लोगों को एलर्जी होती है स्ट्रॉन्ग सिंथेटिक फिक्सेटिव से। So this opens up with citrus, a lovely strong powerful waxy marigold like खुशबू, जो आइरिस की झांस वाली जो फ्लोरल खुशबू होती है, पाउडरी रूटी खुशबू होती है। You get that lipsticky vibe. अब इतने सारे सेंट मिक्स हो गए दोस्तों, थोड़ा सा जब मैंने पहली बार इस फ्रेग्रेंस को लगाया तो मैं काफ़ी अमेज था। फिर ये फ्रेग्रेंस दोस्तों बहुत जल्दी ड्राई डाउन कर जाता है और एक इसकी सॉफ्ट प्रेजेंस में एक सॉफ्ट वनीला, क्रीमी वनीला, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का बिटर वनीला, उसके ऊपर वो आइरिस का note. So Dior Homme Intense, Dior Homme Parfum, rather मैं कहूँगा कि दियोर होम परफां का ये रिप्रेजेंटेशन है, नॉट इंटेंस। और बहुत ही अच्छी खुशबू, बहुत ही यूनिक खुशबू, और इतर में एक ऐसे महंगे एक्सपीरियंस को या ऐसे स्पेशल एक्सपीरियंस को कहते हैं लाना एक बहुत ही बढ़िया अचीवमेंट है। Yes, this is not traditional Indian perfumery, but लोगों के बीच में ये फ्रेंच perfumes काफ़ी पॉपुलर हैं, तो you must have alternatives, क्योंकि फिर वो क्राउड कैसे आएगा। हर बंदे को रूह खस मस्क और ये सब चीज़ें लगाना पसंद नहीं होती। So this is one way you can enjoy applying attars, और रोल ऑन में लगाए तो अपने पॉकेट में इसे कैरी कर सकते हैं। I am sure these are not very expensive, पाँच सौ छः सौ रुपये के आसपास होगा। तो ये आप गुलाब सिंह जौहरीमल जी की अपनी वेबसाइट है, वहाँ से ऑर्डर कर सकते हैं। This is a very nice alternative to Dior Homme Parfum. और वो चीज़ जो है अब मिलती नहीं है क्योंकि वो पूरी सीरीज चेंज हो गई, दियोर होम इंटेंस भी डिसकंटिन्यू हो गया, तो मैं उससे कुछ ऑल्टरनेटिव्स ढूंढ रहा हूँ आप लोगों के लिए। वेरी ब्यूटीफुल डेट सेंट्स, मतलब बहुत ही रिच सेंट्स थे यार। वो क्वालिटी आज के डेट में परफ्यूमर्स एक्सपेक्ट करना तो बिल्कुल आप भूल जाइए, फिर वही रिपीटेटिव जो चीज़ें चल रही हैं मार्केट में। This is truly special. So it's a very special oil and attar from Gulab Singh Joharimal. Very masculine, very beautiful representation of iris. और इस प्राइस पॉइंट पर यार ये लोग लेके आए हैं, so which is quite stunning. But हाँ, एक ही प्रॉब्लम होती है कि जो perfumes होते हैं वो बहुत ज़्यादा, और हम परफां चौबीस घंटे लास्ट करता था, ये फ्रेग्रेंस पाँच से छः घंटे लास्ट करेगा। विंटर्स में और इस महीने में, ए, ए, मतलब इस सीज़न में, इस महीने में थोड़ा सा और बेहतर लॉन्जेविटी मिलेगी, क्योंकि अब मौसम ठंडा हो गया तो बहुत जल्दी इवेपोरेशन होता नहीं है कड़ी धूप की वजह से। कपड़ों पर लगाएंगे तो और भी अच्छी लॉन्जेविटी मिलेगी और थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़ेगा, कम लगाकर आप इसे परफॉर्मेंस नहीं ले सकते हैं। So that's the thing with attars versus perfumes. Perfumes में दोस्तों बहुत सारे ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो प्रोजेक्टर्स होते हैं, जो एलिमेंट्स को या perfume की कॉम्पोजिशन को बहुत देर तक प्रोजेक्ट करते रहते हैं स्किन से, इसलिए उनमें परफॉर्मेंस ऑफकोर्स ज़्यादा मिलती है। बट क्योंकि दियोर होम परफां वैसा नहीं रहा, यू कैन एक्सपीरियंस दिस. और जो पुराने दियोर होम परफां लवर्स होंगे उनके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज, बट लॉन्जेविटी कम होगी, प्रोजेक्शन सॉफ्ट होगा, which is very common with attars.
और ये अच्छी बात है कि बहुत ज़्यादा केमिकल्स नहीं ठूंसे हुए रहते हैं, बिकॉज कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा ओवरवेलमिंग भी हो जाता है वो, और सिंथेटिक कॉम्पोजिशन जो है वो नाक को ऐसी यू नो ख़राब लगता है। सो, बहुत सारे आज perfumes की हमने बात की दोस्तों। आई होप आज का लिस्ट अच्छा लगा होगा, किसी ना किसी को कुछ ना कुछ इस लिस्ट से तो डेफिनेटली अच्छा लगेगा, और इस सीज़न में, festive सीज़न में डेफिनेटली इन फ्रेग्रेंसेस का आनंद उठाए। And yes, wishing you all a very very happy Durga Puja and I hope हमारा जो समाज है उसमें औरतों का स्थान थोड़ा और बढ़े, औरतों की जो इज्जत है और बढ़े, हम अपनी बेटी बहनों को पढ़ाएं लिखाएं, उनकी इज्जत करें, लड़कों जैसा प्यार दें। और ये सोसाइटी क्योंकि औरतें ही चलाती हैं, women do not get the credit for what they do. हम हमेशा बड़े लोगों की बात करते हैं, ये कर दिया वो कर दिया, बिग बिग अचीवमेंट्स, मतलब मैं बहुत सिंप्लीफाई कर रहा हूँ इस चीज़ को, but really at the core of humanity if you see, जो फैमिली को जोड़ के रखता है, जो फैमिली को फैमिली ह्यूमन टच दे के रखता है, वो माँ है, बहन है, हमारी बीवियाँ हैं, हमारी बच्चियाँ हैं। So please let's help them, let's educate them, let's give them the life they deserve. And I hope ये मैसेज आप लोगों को सच में दिल पे लगे और आप इस चीज़ को फॉलो करें, कुछ ना कुछ अच्छा करें। और let's make this Durga Puja really special. Puja हर साल आती है, बट हम इससे सीख क्या रहे हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इतने क्राइम्स बढ़ गए हैं औरतों के खिलाफ। मैं चाहता हूँ कि हमारी गवर्नमेंट इस चीज़ को, हमारी जुडिशरी जो है थोड़ा और स्ट्रिक्ट करे, कुछ लॉज लेके आए, थोड़ा और इम्पोज करे कुछ खास, क्योंकि यार ये सारी चीज़ें देख के दिल को बहुत दर्द होता है, क्योंकि हमारा देश जो है बहुत ही ज़्यादा इज्जत करता है। हमारे धर्म में, हमारे देश में, हमारे कल्चर में, हिंदू कल्चर में और औरतों को हम देवी के रूप में देखते हैं, भगवान के रूप में देखते हैं, ईश्वर के रूप में देखते हैं। सो संगीत की देवी हैं हमारे पास, शक्ति की देवी हैं, you know सब कुछ है हमारे पास। लेकिन हमारा जो समाज है वो कहीं ना कहीं भटक गया है। और मैं चाहता हूँ कि जो इस चैनल को देख रहे हैं, I am sure आप लोग तो बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लोग होंगे, बहुत ही समझदार लोग होंगे, लेकिन अगर थोड़ा बहुत अपने अंदर बदलाव लाएंगे, दूसरों को भी प्यार की नज़र से देखेंगे, तो वो चीज़ हमारे समाज के लिए बहुत ही अच्छी हो जाएगी। हमारा देश जो है दुनिया में सबसे अनोखा है, इस बात को तो कोई भी डिनाई नहीं कर सकता। चलिए इसी नोट पर दोस्तों आज के वीडियो को एंड करते हैं and I hope to see you back. कुछ अच्छे perfumes की बात करेंगे, इनमें से जो जो perfumes का आप इंडिविजुअल रिव्यू देखना चाहते हैं वो भी कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। करेंगे धमाकेदार रिव्यूज़ और फिर मिलते हैं। तब तक के लिए take care, good bye and as always stay strong. Bye.